गुड मॉर्निंग प्यारे विद्यार्थियों, गायत्री विद्या मंदिर उच्च माध्यमिक विद्यालय SANCHORE के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। प्यारे विद्यार्थियों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं कक्षा सिक्स की व्याकरण का जो प्रकरण है, कारक प्रकरण भाग दो। इन्हीं प्रकरण के साथ में मैं मुकेश कुमार वर्मा। आइए प्यारे विद्यार्थियों, आज के इस प्रकरण के अंदर हम कारकों के बारे में जानेंगे। तो हमने भाग एक जो पढ़ा था उसमें पिछले वीडियो के अंदर हमने पढ़ा था कर्ता कारक, कर्म कारक और करण कारक। कर्ता कारक कर्ता ने, कर्म को चिन्ह था और करण से द्वारा, इन तीनों कारकों को हमने पढ़ा था। तो आज हम उन्हीं कारकों के आगे अगला कारक कौन सा है, संप्रदान के लिए इस कारक को हम आज के इस टॉपिक में, इस प्रकरण में हम पढ़ेंगे। आज हम पढ़ते हैं संप्रदान कारक। क्या पढ़ेंगे? संप्रदान कारक, जिसका चिन्ह क्या है, संप्रदान के लिए। तो प्यारे विद्यार्थियों, हमने पढ़ा था विभक्तियाँ, एक से लगा करके सात तक विभक्तियाँ, संबोधन ये पढ़ा था। तो उसमें उन विभक्तियों का प्रयोग किस प्रकार कैसे किया जाता है, तो इन कारकों के माध्यम से उन विभक्तियों का प्रयोग किया जाता है। तो देखें, जिस संप्रदान की परिभाषा क्या है कि जिसको, जिसको सम्यक यानी अच्छी प्रकार भली भांति से भती भली भांति प्रकार से दान दिया जाए अथवा जिसको कोई वस्तु दी जाए तो उसकी संप्रदान कारक संज्ञा होती है। जिसको कोई वस्तु दी जाए तो उसमें कौन सी विभक्ति होगी? चतुर्थी विभक्ति। कारक कौन सा होगा? संप्रदान कारक होगा। तो देखें, भली भांति प्रकार से यानी अच्छी ढंग से दान दिया जाए, यानी अधिक मात्रा में दान को देना। संप्रदाने चतुर्थी अर्थात संप्रदान कारक के अंदर, जहाँ संप्रदान कारक हो गया उसकी संप्रदान चतुर्थी अर्थात उस संप्रदान कारक में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होगा, प्रयुक्त होती है। तो देखें उदाहरण इसके, नृप ब्राह्मणाय धेनुम ददाति ही, तो राजा ब्राह्मण के लिए गाय देता है। किसके लिए देता? ब्राह्मण के लिए, तो संप्रदान के लिए चिन्ह आ रहा है यहाँ पर, तो राजा ब्राह्मण के लिए गाय देता है। तो इस ब्राह्मणाय शब्द में कौन सी विभक्ति का प्रयोग किया गया है? चतुर्थी विभक्ति का। धनिक अर्थात धनवान, याचकाय वस्त्रम यच्छति, धनवान याचक के लिए वस्त्र देता है। तो किसके लिए दे रहा है? याचकाय। तो इस याचक शब्द में कौन सी विभक्ति का प्रयोग किया गया है? चतुर्थी विभक्ति। तो देने के योग में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा और देखें, रुचि अर्थानाम प्रियमाणः, रुचि अर्थानाम प्रियमाण अर्थात रुच क्या है? धातु है, क्रिया है। पढ़ना, लिखना, गाना, सुनना, आना, जाना, ये सारे क्या है? क्रिया है। तो क्रियाओं को क्या बोलते हैं संस्कृत में? धातु। तो इस धातु में रुचि ये भी क्या है? धातु है, जिसका अर्थ क्या है? अच्छा लगना। तो इन अच्छे लगने वाली धातुओं के साथ में भी चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होता है। जिस प्रकार देखें, बालकाय मोदकम रोचते, बालक के लिए लड्डू अच्छा लगता है, तो के लिए आ रहा है, लेकिन मोदकम रोचते इसके अर्थ में यहाँ पर चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। हरे भक्ति रोचते, रोचते आया है तो रोचते के लिए यहाँ पर हरि के लिए भक्ति अच्छी लगती है, हरि को भक्ति अच्छी लगती है। इसी प्रकार इन धातुओं वाले शब्दों में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जा रहा है। यहाँ पर भी देखिए रोचते शब्द आ रहा है पीछे, यहाँ पर भी रोचे। मह्यम तवम रोचसे, मुझे तुम अच्छे लगते हो, तो इसमें भी मह्यम में कौन सी विभक्ति का प्रयोग किया गया? चतुर्थी विभक्ति का। तस्मै अहम रोचे, तुम्हारे को मैं अच्छा लगता हूँ, तो तस्मै शब्द में भी चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। अगला देखें अपादान कारक। कौन सा कारक पढ़ते हैं अपान? अपादान कारक। अपादान में देखें, अपादान इसकी परिभाषा है ध्रुवम पाए अपादानम। क्या है? ध्रुवम पाए अपादानम, अर्थात किसी भी वस्तु या व्यक्ति के अलग होने में, किसी भी व्यक्ति या वस्तु के अलग होने में जो कारक स्थिर होता है उसे और तथा जिससे वह वस्तु या व्यक्ति जिस चीज़ से अलग होता है उससे, जिससे भी अलग होता है उसकी क्या होगी? अपादान संज्ञा होती है। उसमें अपादान कारक का प्रयोग किया जाता है। और जहाँ अपादान कारक होगा, अपादानी पंचमी, अर्थात अपादान कारक जहाँ होगा उस अपादान कारक के अंदर, उस अपादान कारक में पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जहाँ अपादान कारक होगा तो वहाँ पर कौन सी विभक्ति होगी? पंचमी विभक्ति। देखें इसके उदाहरण पढ़ते हैं, देखते हैं। वृक्षात पत्रम पत्ती, वृक्ष से पत्ते गिर रहे हैं, तो वृक्षात में कौन सी विभक्ति आई है?
पंचमा विभक्ति, पंचमी विभक्ति। तो पत्ता है वो किससे अलग हो रहा है? वृक्ष, वृक्ष से, पेड़ से। तो वृक्षात पत्रम पत्ते, वृक्ष से पत्ते गिर रहे हैं, इसमें पंचमी विभक्ति आई है। बालक ग्रामात आगच्छति, बालक गांव से आते हैं, तो ग्रामात गांव से अलग हो रहे हैं, तो अलग होने के अर्थ में कौन सी विभक्ति का प्रयोग किया जा रहा है? पंचमी विभक्ति का प्रयोग होता है। इसी प्रकार इसका एक उदाहरण और देखते हैं अपन। इसका एक और आया है रूल्स नया, जुगुप्सा, जिसका अर्थ है घृणा करना, विराम जिसका अर्थ है रुकना, और प्रमाद असावधानी करना। इसको आप आनंद के साथ पढ़िए, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। ऐसा कुछ भी हार्ड नहीं है, डिफिकल्ट नहीं है जो अपन इसको नहीं कर सकते हैं, बहुत ईजी है। तो इन अर्थ वाली धातुओं के साथ में पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जहाँ जुगुप्सा दिखाई दे, विराम दिखाई दे या प्रमाद, इन अर्थ वाली धातुओं के अंदर पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। तो जैसे देखिए, राम पापात जुगुप्सते, जुगुप्सते आया है, इसमें वीरमती आया है, इसमें भी परमाद्यति। इस प्रकार के शब्दों के आने पर पंचमी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। पापात जुगुप्से, राम किससे घृणा करता है? पाप से। कृष्ण पाप करने से रोकता है, तो कृष्ण पापात वीरमती, इसमें भी पंचमी विभक्ति, यहाँ पर पापात में पंचमी विभक्ति। नास्तिक, जो धर्म में विश्वास नहीं करता वह धर्म से क्या करता है? प्रमाद करता है, धर्म से जलता है। तो धर्मात्म में कौन सी विभक्ति आई है? पंचमी विभक्ति। तो पीछे वाले ये शब्द आए हैं, जुगुप्सते घृणा करना, वीरमती रोकना, प्रमादयति प्रमाद करना, इन शब्दों के आने पर, इन शब्दों के योग में यहाँ पर पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। अगला देखें, अब देखते हैं अपन षष्ठी विभक्ति। कौन सी देखते हैं? षष्ठी विभक्ति। तो षष्ठी विभक्ति का प्रयोग कहाँ किया गया है वो भी अपन समझ लेते हैं, लेकिन यहाँ पर संबंध कारक नहीं होता है, केवल षष्ठी विभक्ति ही होती है। तो देखें षष्ठी शेषे, शेषे षष्ठी, अर्थात संबंध का जहाँ बोध होता है वहाँ संबंध का बोध कराने के लिए षष्ठी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। संबंध का बोध कराने के लिए कौन सी विभक्ति का प्रयोग किया जाएगा? षष्ठी विभक्ति का। जिस प्रकार से राम दशरथ से पुत्र आसीत, राम दशरथ के क्या है? पुत्र हैं। तो राम और दशरथ दोनों में क्या है? संबंध है। किसका संबंध है? पुत्र का। और वो उसका क्या है? पिता। तो पिता पुत्र का दोनों के बीच में एक रिश्ता है, संबंध है। तो संबंध जहाँ हो, संबंध के योग में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है। तो राम दशरथ से पुत्र आसीत, राम दशरथ के पुत्र थे।
तो दशरथस्य शब्द में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। इसी प्रकार देखें गंगाया जलम, गंगा का जल, गंगा का पानी, तो गंगाया, गंगाया शब्द में कौन सी विभक्ति का प्रयोग किया गया है? षष्ठी विभक्ति का। शिशु जननी, शिशु की माता, तो इसमें भी शिशु की में इसका चिन्ह है एक का के की रा रे री, शिशु की जननी, गंगा का जल, दशरथ का पुत्र। तो इसी प्रकार जहाँ का के की रा रे री इन चिन्हों का प्रयोग दिखाई दे वहाँ पर भी षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है। और देखें षष्ठी विभक्ति का प्रयोग कहाँ होता है, तो देखें षष्ठी हेतु प्रयोग है। षष्ठी हेतु, हेतु शब्द के प्रयोग में अर्थात हेतु शब्द का प्रयोग करने पर प्रयोजनवाचक यानी कोई अपना कोई स्वार्थ है, अपना कोई मतलब है, इस शब्द के लिए हेतु शब्द दोनों में ही हेतु और प्रयोजनवाचक शब्द जो है इन दोनों शब्दों के योग में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। इसी प्रकार मोहन अन्न से हेतु वस्ती, मोहन यहाँ रह रहा है, क्यों रह रहा है? अन्न के कारण, अन्न से हेतु अन्न के लिए यहाँ पर रहता है। अल्पस्य हेतु बहुत बहु हाथुम इच्छन, थोड़े के लिए बहुत छोड़ने की इच्छा करता हुआ। तो यहाँ पर बहु हातुम हेतु शब्द के योग में यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हेतु शब्द के योग में अनस्य शब्द में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग किया गया है, या अल्पस्य शब्द में हेतु के योग में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। अब हम देखते हैं अगला कारक, अधिकरण कारक। अधिकरण का कारक का चिन्ह क्या है? में, पे और पर। परिभाषा आधारो अधिकरणम, अर्थात जिस स्थान पर कोई कार्य होता है, जिस स्थान पर कोई कार्य होता है अथवा किसी वस्तु का जो आधार होता है उस आधार में अधिकरण कारक होता है। आधार में अधिकरण कारक होता है। जहाँ अधिकरण कारक हो गया, अधिकरण कारक हो जाने पर सप्तमी अधिकरण, सप्तमी विभक्ति का अधिकरण कारक में प्रयोग किया जाता है। अर्थात अधिकरण कारक में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। तो देखें, ईश्वर सर्वस्मिन वर्तते, ईश्वर सब में है। ईश्वर कहाँ है? सभी में है। तो मैं आ रहा है, मैं पे पर, तो सरस्वमीन शब्द में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। इसी प्रकार देखें, छात्र विद्यालय पढ़ती, तो छात्र कहाँ पढ़ता है? विद्यालय में, विद्यालय में पढ़ता है। तो विद्यालय शब्द में कौन सी विभक्ति का प्रयोग किया गया?
सप्तमी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज की इस वीडियो के अंदर विभक्तियों का किस प्रकार से कारकों में प्रयोग करते हैं और कारकों का विभक्ति के आधार पर किस प्रकार से कैसे प्रयोग किया जाता है, इनके बारे में अपन ने जाना तो आपको भी समझ में आ गया होगा। तो इन्हें अच्छी तरह से और भी आप समझ करके अपनी कॉपी के अंदर सुंदर लिखावट में इन्हें आप लिखेंगे। और आज के इस वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं किया है तो आप लाइक ज़रूर करें। और अगर इस यूट्यूब चैनल को आप पहली बार देख रहे हैं तो इन्हें सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो प्यारे विद्यार्थियों, मिलते हैं अपन अगले वीडियो के अंदर। धन्यवाद।